Good morning everybody. अब देखिए, Institute of Chartered Accountants of India ने अपने जो कोर पेपर्स हैं उसमें आप अवेयर हैं 30 मार्क्स के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस उन्होंने दिए हैं, जो कि Independent MCQs भी हैं और case scenario based MCQs भी हैं। तो उसके रिलेशन में बहुत सारे स्टूडेंट्स ये बता रहे थे कि उनका काफ़ी अच्छा लेवल है, that is what the MCQs are of a good standard. तो इसी हिसाब से हम लोगों ने क्या है 2000 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस टैक्सेशन पेपर के रिलेशन में, 2000 multiple choice questions indirect tax laws के रिलेशन में और CA फाइनल के डायरेक्ट टैक्स लॉज के रिलेशन में 2000 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए हैं, जिसके अंदर आपके Independent MCQs भी हैं और केस स्टडी बेस्ड MCQs भी हैं। इसके अलावा एक बात और आ रही थी कि जो Institute of Chartered Accountants of India ने अभी एक बुकलेट रिलीज करी थी Independent MCQs, जिसमें 100 Independent MCQs हैं और 30 case study based, uh, questions are there. तो उसके रिलेशन में स्टूडेंट्स ये बोल रहे थे कि they are not able to say get the answers, उनके आंसर्स नहीं आ पा रहे हैं क्योंकि इंस्टीट्यूट ने तो क्वेश्चन दे दिया और उसका आंसर दे दिया, पर किस, क्या उसके पीछे प्रैक्टिकली कैसे उनको सॉल्व किया गया है, क्या रीजनिंग है उसके, क्या स्टेटवरी प्रोविजंस की एप्लीकेबिलिटी है, वहाँ उनको बहुत डिफिकल्टी आ रही थी। तो उसके रिलेशन में भी हम लोगों ने क्या है, जो इंस्टीट्यूट ने बुकलेट निकाली उसके पूरा डिटेल्ड सोल्यूशन दिए हैं, चाहे वो Independent MCQs हो, चाहे वो केस स्टडी बेस्ड MCQs हो। और ये जो आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं वो आपको क्या है, the same would be made available. कहाँ पे अवेलेबल होंगे? हमारी जो वेबसाइट है वो है www.bangarsedu.com, उस पे ये जो 2000 MCQs हैं और जो आपके Independent MCQs हैं वो क्या है, अवेलेबल रहेंगे। अब जैसे आप हमारी वेबसाइट www.bangarsedu.com पे लॉगिन करेंगे तो इस तरह के होम पेज आपको खुलेगा। अब यहाँ पे एक तो देखिए ऊपर से भी आपके पास बाय टेस्ट सीरीज का ऑप्शन है, जहाँ से आप डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। आप रजिस्टर कर सकते हैं, रजिस्टर करके आपके पास यूज़र आईडी पासवर्ड आएगा, ठीक है। वहाँ से भी आप क्या है उस यूज़र आईडी पासवर्ड से as a returning candidate student login करके आप उसको क्या है परचेज कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ से भी चाहें तो बाय कर सकते हैं डायरेक्टली, और आप चाहें तो पहले आप क्या करा लें, अपने आप को रजिस्टर करा लें इस तरह से, और उसके बाद आपके पास यूज़र आईडी पासवर्ड आएगा और फिर स्टूडेंट्स लॉगिन में जाके यू कैन क्या यूजर आईडी और पासवर्ड से ये आके आप परचेज कर सकते हैं उसको, ठीक है। I am returning candidate करके भी आप क्या है उसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये परचेज किया जा सकता है। अब हमारे पास जो परचेज करने के बाद जो यूजर आईडी पासवर्ड आएगा उसके बेसिस पे हम क्या है इसको एक्सेस कर सकते हैं। अब देखिए क्या कंटेंट है, ये यहाँ online test series multiple choice questions है। अब हम इनकी जैसे डिटेल्स देखते हैं, जैसे 2000 multiple choice questions are there. ये एक तो कंप्यूटर बेस्ड है, ये कंप्यूटर बेस्ड है, फिजिकल कोई बुक अवेलेबल इसकी नहीं है, क्योंकि बुक छापने में तो बहुत ज़्यादा मोटा ये हो जाएगा, क्योंकि केस स्टडी और काफ़ी लेंदी और इंस्टीट्यूट के हिसाब से डिवाइस किए गए ये क्या है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। अब हम अगर इनको देखते हैं तो इस तरह से देखिए, पहले आपके सेलिएंट फीचर्स दे दिया अपन ने, जो टेस्ट सीरीज दें आप या फिर इसके लिए रिवीजन के हिसाब से देखें तो 2000 जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है, चैप्टर वाइज हमने इसको डिवाइस कर रखे हैं, चैप्टर वाइज डिवीजन है इसका, 100 100 multiple choice questions are there, independent MCQs are there. तो जैसे आपके पास फर्स्ट चैप्टर है GST in India, brief introduction, second chapter supply and charge, तो इसके रिलेटेड क्वेश्चंस इसमें अवेलेबल होंगे। फिर आपका जब सप्लाई वाला चैप्टर, चार्ज वाला चैप्टर, कंपोजिशन वाला चैप्टर, एग्जेम्पशन वाले चैप्टर पूरा हो जाए तो आप सेकंड MCQs जो 100 मार्क्स के हैं वो आप क्या है 100 MCQs जो है उनको अटेम्प्ट कर सकते हैं। फिर time of supply and exemptions from GST, इसी हिसाब से place of supply, import export, value of supply, ITC बहुत इंपॉर्टेंट है तो आईटीसी और उसके अलावा आईटीसी है प्लेस ऑफ सप्लाई और एग्जेम्पशन से रिलेटेड, फिर registration, tax invoice, likewise chapter wise division ये दे रखा है। फिर fifteenth chapter customs and foreign trade policy के रिलेशन में, सिक्सटीन्थ और seventeenth customs and foreign trade policy के रिलेशन में जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस तीन सौ इधर आ रहे हैं। फिर हमारे कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट्स हैं जो पूरे सिलेबस को कवर कर रहे हैं, comprehensive test one, comprehensive test two and फिर केस स्टडी बेस्ड टेस्ट दे रखे हैं, तो इनको आप परचेज कर सकते हैं। तो ये तो अभी अपन ने देखा कि भाई आप चाहें तो यहां से व्यू करके contents you can go and purchase the same. इसी हिसाब से अगर अपन देखते हैं जैसे अब ये तो हमारे 2000 MCQs हो गए। फिर इसी हिसाब से institute of chartered accountants of India ने जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए हैं और case scenario बुकलेट है, उसके अंदर क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं, परंतु उनके आंसर्स स्टूडेंट्स के लिए उतने डिफिकल्ट हो गए क्योंकि उनको समझ नहीं आ रहे। तो इसलिए इसके रिलेशन में भी हम लोगों ने पूरी इन डेप्थ उनके क्या प्रोविजनिंग, क्या रीजंस और किस तरह से उनकी एप्लीकेशन है, वो सब यहाँ दिया है। देखिए इस तरह से ये आई आईसीआई के आपके जो Independent MCQ है और case scenario based है। तो एक तो पेपर अपना बन गया ICAI Independent MCQs का, फिर एक ICAI case scenarios, इस तरह से थर्टी case scenarios हैं, बड़े बड़े हैं, इसलिए पांच पांच जो case scenarios के इस तरह से अपन ने क्या है ये बनाई है। तो थर्टी के एमसी थर्टी case scenarios थे, उनकी पूरी डिटेल्ड आंसर्स अभी हम देखेंगे कैसे अपन ने उनकी आंसर किए हैं, वो सब चीजें आपको क्या है बताई जाएगी। तो इस तरह से you can what purchase these also as well as what two thousand multiple choice question. Similarly यही चीज Direct Tax Laws के रिलेशन में भी दे रखी है, जो CA Final का Direct Tax Laws का पेपर है, एज वेल एज what जो आपके टैक्सेशन के पेपर्स हैं। तो हम देखते हैं जो CA Final का Direct Tax Laws का two thousand multiple choice questions are there, और यहाँ पे ICAI से रिलेटेड जो डीटी के MCQs हैं, independent MCQs and case scenario booklet, उनका पूरा डिटेल्ड आंसर्स दे रखे हैं। सिमिलरली टैक्सेशन के रिलेशन में दे रखे हैं, और CS और CMA students के रिलेशन में भी क्या है ये multiple choice questions are available at this portal. यहाँ से आप क्या है जाके इसको बाय कर सकते हैं। You can buy the same, जो भी आपको लेना है, से आपको Indirect Tax Laws के टू थाउजेंड MCQs लेने हैं तो ये यहाँ से बाय किया जा सकते हैं। ICAI के MCQs लेने हैं तो आपको ये यहाँ से बाय करे जा सकते हैं। जो भी आप बाय करेंगे उसमें आपका नाम, ईमेल और मोबाइल नंबर डायरेक्टली यहाँ से परचेज किए जाएंगे। तो आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड आएगा। ये ऑनलाइन सिस्टम है, CBT टेस्ट हैं, ये ऑनलाइन है। यूज़र आईडी और पासवर्ड आपके पास आएगा और फिर उस यूज़र आईडी और पासवर्ड से आप क्या है एक्सेस कर सकते हैं। जैसे अपन ने अपना नेम भरा, ईमेल और ये भर के आप जाएंगे आगे, फिर आप जहाँ भी आपका पेमेंट गेटवे है अपना बिलिंग पूरा भरेंगे, फिर आप अपना पेमेंट कर सकते हैं net banking, credit card, debit card के माध्यम से, and then you will be receiving what user ID and password, जिससे फिर आप लॉगिन करके क्या है वो अटेम्प्ट करेंगे। तो जैसे आपके पास जब यूजर आईडी और पासवर्ड आ जाएगा तो आप कैसे उसको लॉगिन करेंगे वो अभी आपको मैं समझाता हूँ। जब आपके पास यूजर आईडी और पासवर्ड आएगा तो आप स्टूडेंट लॉगिन में जाएंगे। जो भी यूजर आईडी और पासवर्ड आपके उसी रजिस्टर्ड ईमेल पे आएगा जो अपन ने परचेज करते वक्त मेंशन की है। जैसे आपका कोई जैसे यूजर आईडी आया और जो आपका पासवर्ड है इसको अपन ने क्या है लॉगिन किया, तो इस तरह से आपके पास ये खुल रहा है। अब अपन इसमें टेस्ट्स में जाएंगे, ठीक है। तो टेस्ट में जा रहे हैं, अब इस तरह से ये टेस्ट मेंशन होके आपके पास आ रहे हैं, ठीक है, कि भाई ये ये टेस्ट हैं। टेस्ट नंबर पे आप क्लिक करेंगे तो ये आपके क्या हो जाएगा, ये टेस्ट पे जाएंगे और इसको क्लिक करेंगे तो सीरियली अरेंज हो जाएंगे। तो जैसे आप सपोज कीजिए अपने को कोई भी टेस्ट अटेम्प्ट करना है, सही जैसे अपने को इनपुट टैक्स क्रेडिट का टेस्ट है, ये अपन ने सपोज कीजिए ये ओपन कर लिया, तो इसमें आ रहा है कि you will not be allowed to open any new exam until all open exams have been submitted. जब तक कि आप पुराने टेस्ट सबमिट नहीं करेंगे तब तक ये आप ये ओपन नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरह से अभी इसके जनरल इंस्ट्रक्शंस आ गए, आप इसके एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। जैसे ड्यूरेशन 180 मिनट्स का दे रखा है, इस तरह से पूरे एक बार इंस्ट्रक्शंस गो थ्रू कर लीजिएगा। फिर नेक्स्ट करेंगे हम, और उसके बाद ये मैं बोल रहा है कि भाई अपने टेस्ट इंस्ट्रक्शंस आपने रीड कर लिए and I am ready to begin, वो देख के आप चालू हो जाइए। अब जैसे इस तरह से क्वेश्चंस आ रहे हैं, which of the following is not regard as input for the purpose of eligibility of ITC. अब materials to be use for, ये अपना ट्रायल रन प्रोडक्शन है, materials use use for testing of the final products, spares whose book value has been capitalized in the books of accounts, and spares which are charged to what, profit and loss account. So in case आप ये बताएंगे कि इनपुट क्या नहीं आ रहा कि भाई वो कैपिटल गुड्स हैं, जो स्पेयर्स जिसकी वैल्यू क्या हो गई है, कैपिटलाइज हो गई है। तो आप चाहें तो अपना जैसे गलत रिस्पॉन्स हो गया तो उसके रिस्पॉन्स को क्लियर कर सकते हैं। अगर आप चाहें कि भाई सही है और अब भाई आपको लग रहा है कि भाई नहीं मुझे तो मार्क करना है रिव्यू के लिए, तो मार्क रिव्यू एंड नेक्स्ट और या सेव एंड नेक्स्ट, इस तरह से आप आगे बढ़ सकते हैं। लाइकवाइज जैसे क्वेश्चन सेकंड आ गया, capital goods means goods which value has been capitalized in books of accounts of persons claiming the ITC and which are used or intended to be used in course or furtherance of business, either A or B or both A and B. तो से सपोज कीजिए हमने both A and B mark कर दिया। लाइकवाइज इस तरह से अपन क्या है क्वेश्चंस आगे बढ़ सकते हैं, देखते जाएंगे और करते जाएंगे। अब टैक्स पेयर को हंड्रेड इनवॉइसेस मिली, इसमें 75 इनवॉइसेस की डिटेल्स सप्लायर ने जिससे इसने इनवॉइसेस मतलब माल खरीदा था ये उसने परचेस किए हैं, उसमें तो इतने लाख रुपए की इनवॉइसेस क्या हुई हैं, अपलोड की गई हैं, तो अपने पास कितना आईटीसी आपको अवेलेबल रहेगा। तो एलिजिबल आईटीसी क्या हो जाएगा, आठ लाख पचास हज़ार तो रहेगा ही रहेगा, प्लस टेन परसेंट ऑफ eight point five lakhs. तो ये इस तरह से अपन ने मार्क कर लिया। तो ये आंसर्स हम मार्क करके आगे बढ़े। तो likewise you can attempt these questions और फिर आप अपने पेपर को क्या है सबमिट कर सकते हैं। फिर सबमिट कर लिया, भाई हमने ये क्वेश्चंस कर लिए, कुछ नहीं आया अपन ने, वैसे कई बच्चों के पास समय नहीं है तो वो डायरेक्टली भी क्या है सबमिट बटन ऑप्ट कर सकते हैं। फिर आपके पास ये आंसर खुल जाएगा कि भाई ये आपके हंड्रेड क्वेश्चन थे, नाइन्टी सेवन आपने विजिट नहीं किए हैं, तीन आंसर किए हैं, आप जितना भी क्वेश्चंस करें तो उस हिसाब से ये यस कर दिया हमने, ठीक है। अब आपके पास बेसिक चीज़ है कि हमारे पास अब क्या आएगा कि भाई हमारे क्या स्कोर्स रहे हैं, ये सारा खुल जाएगा। टेस्ट रिजल्ट में आपको पूरा ये अवेलेबल हो जाएगा कि भाई ये टेस्ट रिजल्ट है। अब आप जाएंगे एनालिसिस कर सकते हैं आप इसमें, ठीक है। ये एनालाइज किया आप अपन ने, तो इसका पूरा डिटेल ये खुल रहा है, स्कोर रिपोर्ट आपकी, और आपका रिव्यू है, ये रिव्यू है। अब बेसिक चीज बच्चे के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो रिव्यू पोर्शन है वही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अपनी क्या गलतियां हुई या क्या अपन ने आंसर नहीं दी, अब सब चीज़ों के आंसर्स हैं और ये डिटेल्ड इसके क्या हैं, सॉल्यूशंस हैं। Input does not include capital goods, capital goods means the value has been capitalized. Likewise पूरे जो हंड्रेड क्वेश्चंस हैं उनके पीछे क्या रीजनिंग है, ये आंसर है, इसका करेक्ट आंसर ए है और ये इसकी रीजनिंग है। लाइकवाइज सारे हंड्रेड क्वेश्चंस के ये आ रहे हैं और बड़े भी हैं छोटे भी हैं, सब तरह के क्वेश्चंस इसमें अवेलेबल हैं। जैसे अब ये आपके न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चंस हैं तो करेक्ट आंसर उसका क्या है, क्वेश्चन आ गया क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन्थ और इसका ये आंसर आ गया। फिर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ ये इसका आंसर आ गया। और आंसर ऐसा नहीं सिर्फ डिस्क्रिप्शन आपने ए बी सी डी में एक से डी ऑप्शन दे दिया, ऐसा नहीं है। पूरे के पूरे आपके किस तरह से वैल्यू निकाल रहे हैं एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए, तो इस तरह से ये आईटीसी का जैसे अपन ने खोल के ये distribution of ITC, ISD credit, likewise we have given each and every question as a detailed answer for the same. Detailed answer, इससे बच्चे को समझ में आया कि भाई उसकी क्या गलती रही है और इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में क्या है पूछे जाते हैं, चाहे वो case scenario बेस्ड में पूछ लें, चाहे वो Independent MCQs के अंदर पूछ लें। तो लाइकवाइज ये दे रखे हैं, ठीक है। तो ये तो एक हो गया। अब देखें अपने इंस्टीट्यूट ने जो क्वेश्चंस दिए थे, Institute of Chartered Accountants of India ने जो क्वेश्चंस दिए थे उसके बारे में हम बात करें तो हम यही टेस्ट में जा रहे हैं जो हमने बताया है। अब जैसे Institute of Chartered Accountants of India ने हंड्रेड Independent MCQs दिए थे, अब ये अपन ने ये हंड्रेड Independent MCQ का ये टेस्ट जैसे ओपन किया तो ये वही आपको बताएगा, सारा प्रोसीजर समझा रहे हैं ये। फिर अपने इंस्ट्रक्शंस रीड कर लिए, I am ready to begin करके ये। अब जैसे ये आईसीआई के आ गए, Air Cool Limited is a supplier of air conditioners is registered under GST in the state of Maharashtra, and it's a policy to gift an air conditioner to employees residing at the end of the financial year in terms of contract of employment. If it is in terms of contract of employment, वो शेड्यूल <clears throat> 3 के अंदर आ रहा है, the transaction will not be regarded as what? Supply of goods or services. अब ये पूछ रहे हैं कि भाई इसमें क्या जीएसटी लायबिलिटी आएगी, तो ये नील आएगी। लाइकवाइज इस तरह से अपने ये अपना आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। फिर सेकंड क्वेश्चन आ गया, लाइकवाइज आपने ऑप्शन मार्क कर लिया बी। फोर्टीन क्वेश्चन आ गया, ये आपने क्वेश्चन आपने पढ़ा और उसका ऑप्शन मार्क कर लिया, सेव एंड नेक्स्ट करके आप आगे बढ़ते गए। और फिर यही चीज़ इसके रिलेशन में भी है, आप सबमिट करेंगे तो ये आपके नॉट विजिटेड आंसर्स वगैरह ये सब बता देगा। और फिर आप वही बात आती है कि भाई हम जाएंगे, हमारे स्कोर्स में जाएंगे और देखेंगे कि भाई हमारे क्या स्कोर्स हैं, क्या रहा, कैसा परफॉर्मेंस रही, वो देखेंगे टेस्ट रिजल्ट्स, ठीक है। उसके अलावा वही बात आती है कि अपने को क्या है, अब इसमें डिटेल्ड आंसर्स अपने को देखने हैं। We want to view the detailed answers actually from there. तो अब जितने भी अपन ने टेस्ट दिए हैं उसका आप क्या है रिव्यू कर सकते हैं। अब जैसे ये Independent MCQs का अपन ने रिव्यू किया, अब क्या पहला क्वेश्चन था उसका करेक्ट आंसर सी है। सी ऑप्शन की क्या रीजनिंग है, वो इंस्टीट्यूट ने सिर्फ सी दे रखा है, पर इसकी क्या रीजनिंग है, किस तरह से ये सारे के सारों का सॉल्यूशन अपने डिटेल्ड सॉल्यूशन इसका दे रखा है। Likewise each and every question is covering what the detailed solution, ठीक है। ये इसका डिटेल्ड सॉल्यूशन है। आपका क्या रहा है, आपने स्किप कर दिया, पर ये इसका बेसिकली डिटेल्ड ये रहा। अब जैसे ये क्वेश्चन है कि कौन सी सप्लाई है, तो क्या रीजन है, ये मिक्स सप्लाई क्यों मान रहे हैं, या ये कंपोजिट सप्लाई क्यों मान रहे हैं, या क्यों नहीं मान रहे हैं, ये सब चीज़ें क्या है इसके अंदर दे रखी है। तो ये 100 Independent MCQs के आपके इंस्टीट्यूट ने जो दिए उसके जैसे अब ये प्रैक्टिकल वाला था, अब ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन था, इसका प्रैक्टिकली किस तरह से ये आंसर निकल के आया है 14,70,000। लाइकवाइज these Independent MCQs, चाहे वो आईडीटी के हो, चाहे वो डीटी के हो, चाहे टैक्सेशन के हो, सबके डिटेल्ड सोल्यूशन है। But these are what not downloadable. ये आप दो बार तीन बार जब जितना भी चाहें आप बार बार क्या कर सकते हैं, व्यू कर सकते हैं। एग्जाम के टाइम पे भी आप इसको व्यू कर सकते हैं। लाइकवाइज जब हम इसी में आगे जाते हैं और मेन चीज है case scenario based MCQs, काफी बच्चे पूछते हैं, तो जो इंस्टीट्यूट ने case scenario based MCQs दिए हैं, जैसे अपना ये आईसीएआई का case scenario based MCQ है 1 टू 5 वाला, ये अपन ने खोला।
वही इंस्ट्रक्शंस पढ़ के we have to proceed. Okay, अब जैसे ये एक पहला case scenario आ गया, ये एस्पायर सॉल्यूशंस से रिलेटेड case scenario है, काफ़ी बड़े बड़े केस सिनेरियोज इंस्टीट्यूट ने दिए हैं। फिर अपन ने इसका क्या है आंसर किया कि भाई क्यों जीएसटी की लायबिलिटी अराइज हो रही है। लाइकवाइज इसके डिटेल्ड वीडियोस भी अब हम लोग क्या है अपलोड करेंगे आगे, तो इसका क्या रीजनिंग रही है यहाँ से भी आप अभी क्या है देख सकते हैं। तो से हमने क्वेश्चन किए और अपन ने रिस्पॉन्स अपना दिया इस तरह से। सेकंड आ गया ये case scenario का सेकंड क्वेश्चन, वही चीज आएगी वापस से आपको क्योंकि सेकंड क्वेश्चन आ रहा है। अब ये सेकंड क्वेश्चन आ गया, लाइकवाइज ऐसे बढ़े हम, ठीक है। फिर थर्ड कर लिया इसी में ही इस तरह से, और हमने ये सबमिट कर दिया। अब ये कह रहा है टोटल 25 क्वेश्चंस है, आपने विजिट 22 नहीं किए, आंसर 3 किए, जो अपना 5 का बुकलेट 5 5 का बनाया ना अपन ने, तो उसमें 5 5 5 5 करके 5 केस स्टडीज हैं, और मतलब हर केस स्टडी में 5 क्वेश्चन 25 है। तो यस करा अपन ने, बोला यस हम ये देना चाहते हैं। फिर वहीं गए अपन इस कोर्स में, तो एक आपका पेपर ही केस वाला ऐड हो जाएगा, रिव्यू कर सकते हैं आप। बोला अब यहाँ से आपको क्या है, जैसे एक पहला क्वेश्चन है, अब इसमें आपको पूरा इसका आंसर आएगा कि ये cloud based services they are covered under say OIDAR services, such services are received by registered entity in India located from taxable territory. Bharat के बाहर सर्विस सप्लायर है, रिसीव हो रहा है इंडिया में रजिस्टर्ड पर्सन द्वारा, सब रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में ये सर्विसेज टैक्सेबल होगी। वैल्यू क्या हो जाएगी, जो वैल्यू वो चार्ज कर रहा है 50 लाख प्लस वो इक्वलाइजेशन लेवी भी चार्ज कर रहा है, तो ये वैल्यू हो जाएगी। और रिवर्स चार्ज में एस्पायर्स को इतना टैक्स देना होगा। तो ये बहुत ही अच्छे अच्छे MCQs इंस्टीट्यूट ने दे रखे हैं। फिर जैसे सेकंड क्वेश्चन था, फिर उसके रिलेशन में सेकंड क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि भाई आप जीएसटी लायबिलिटी निकालिए सिटिंग फीस के रिलेशन में, तो आपने जो केस स्टडी में ये क्वेश्चन आया उसमें जो सर्कुलर बेस्ड क्वेश्चन था कि अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को रेम्यूनरेशन प्रोवाइड किया जाता है वो शेड्यूल 3 में नहीं आता, इसलिए जीएसटी लगेगा। जो डिपेंडेंट डायरेक्टर्स हैं, होल टाइम डायरेक्टर्स हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हैं, जो जिनका टीडीएस 192 में हो रहा है वो सप्लाई के एम्बिट में नहीं आ रहे हैं, पर उसके अलावा 194 जे में टीडीएस हो रहा है तो वो जो सर्विसेज सप्लाई कर रहे हैं वो सप्लाई के एम्बिट में आ रहा है और उस पर रिवर्स चार्ज के बेसिस पे। तो लाइकवाइज आपके पास रीजन है कि भाई ये सोल्यूशन है इसका और ये रीजन है। ऐसे क्वेश्चन नंबर 3 है, ये वापस से अपन ने बताया। अब ये कह रहा है कि what shall be the amount of ITC available for Aspire solution. अब क्या ये इन्होंने आंसर दे दिया, बोला ये भाई आंसर है आपका 10,26,000। आया कैसे कि क्लाउड सर्विसेज का मिलेगा आरसीएम में, जो सर्विसेज डायरेक्टर्स ने दी है कंपनी को आरसीएम में उसका मिलेगा। तो ये इस तरह से अपने को क्या है इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा। लाइकवाइज इस तरह से we have what made each and every case study. जो सेकेंड जैसे अब ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ये एक और केस स्टडी बेस्ड आया, बड़ी केस स्टडी है, फिर वो नेट जीएसटी लायबिलिटी निकलवा रहा है नेट ऑफ आईटीसी। तो इस तरह से किस तरह से सॉल्व हुआ ये पूरा आप देखिए, प्रैक्टिकल डिटेल्ड सॉल्यूशन यहाँ क्या है आपके पास अवेलेबल है, जो कितनी बारी आप क्या है इसको रिव्यू कर सकते हो। सो बेसिकली स्टूडेंट जो प्रॉब्लम फेस कर रहे थे वो हमने क्या है ये रिजॉल्व किए कि भाई इस तरह से आपके ये चीज़ें वैल्यू में ऐड होगी, या आईटीसी मिलेगा या नहीं मिलेगा, because these questions are very important जो कि एग्जाम में इस लेवल के आते हैं। तो जब पहले आप पहले पूरा चैप्टर कीजिए, फिर उनको क्या है रिवाइज कीजिए, रिवीजन इस तरह से आप कर सकते हैं, जो आपके 30 मार्क्स पोर्शन है, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि 30 मार्क्स का अगर आपके 25 नंबर भी आ जाते हैं इसमें, it's a very very से we are we can assure you कि जब आप ये सब कुछ कर लेंगे तो फिर आपके exemption marks you can what easily get in the same. तो इस तरह से हमने क्या है ये जो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं और case scenario based questions हैं, उनकी आईसीएआई के रिलेशन में भी पूरा क्या है इंडिपेंडेंटली दे रखा है। तो आपको क्या है ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगा from examination point of view. एक एक क्वेश्चन और उसके पीछे क्या रीजनिंग है, क्या आंसर्स हैं, everything has been provided here. तो इसको आप अच्छी से गो थ्रू कीजिएगा और एग्जाम के टाइम में भी you can open these test से उस समय समय नहीं है या बच्चे के पास आज भी टाइम नहीं है तो डायरेक्टली सबमिट किया, पढ़ा, आंसर देखे, आगे बढ़ा। इस तरह से अप्रोच वो फॉलो कर सकते हैं जब समय नहीं है। और समय है तो बैठ आप ट्राई कीजिए और फिर देखिए कि क्या मिस्टेक्स है, तो फिर तो बहुत ही ज़्यादा आपके सब्सटेंशियल इंप्रूवमेंट के चांसेस रहेंगे। पर ये डाउनलोडेबल नहीं है और ये डाउनलोडेबल नहीं है, ये बता रहा हूँ। और उसके अलावा फिजिकल फॉर्म में ये अवेलेबल नहीं है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा प्रिंट पब्लिक, जैसे आप तो बजट भी क्या है फिजिकल फॉर्म में नहीं आ रहा है, एवरीथिंग कागज़ की वेस्टेज करने की बजाय we can go through from here itself and आपको ईजिली क्या है वो अंडरस्टैंड कर सकते हैं। So this was our about our multiple choice questions. 2000 जो हमारे Independent MCQs हैं, केस स्टडी based MCQs और इंस्टीट्यूट के, और उसको आप एक्सेस कर सकते हैं यूजर आईडी और पासवर्ड जो आप परचेज करने पे आपको मिलता है। तो online computer based system, time allocated है, टाइम टेस्ट ट्राई कीजिएगा तो बहुत ही ज़्यादा आपके पास क्या है एडेड एडवांटेज रहेगा। All the best for your exams.